नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे इस वीडियो पर। और आज हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि जो एलईडी बल्ब होते हैं, इनकी झालर में जो सर्किट लगा होता है, उस सर्किट को कैसे घर पे बनाएँ, अगर आपको ये सर्किट बाज़ार पे नहीं मिल रही है। तो दोस्तों, बहुत ही आसान तरीका है इसको बनाने का। और इसका एक वीडियो मैंने डाल के रखा हुआ है कि सर्किट के बाद झालर कैसे जोड़ी जाती हैं, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, आइए इस वीडियो पे। तो हम लोग एक सर्किट ले लेते हैं दोस्तों, और इस पर देखिए, इस पर तो ये दूसरा उठाता हूँ, इसमें साफ नहीं है। ये देखिए, ये देखिए चार सौ चौहत्तर जे चार सौ वोल्ट का पीएफ लगा है और वन मेगा रेंज क्वार्टर वाट का आपका एक रेजिस्टेंस लगा है, जिसे आप ये देख रहे हैं। जो दोस्तों आप ये देख रहे हैं, वो ये one mega range quarter watt का रजिस्टेंस है। ये सौ ओम्स एक वाट का रजिस्टेंस है। अगर आपको रजिस्टेंस का कलर कोड नहीं निकालना आता है तो भी आप इसका कलर पढ़ सकते हैं, और रजिस्टेंस का भी मैंने वीडियो डाले हुए हैं तीन, उससे भी आप सीख सकते हैं। और ये दोस्तों डायोड हैं, ये जो चार डायोड लगे हैं, ये bridge rectifier का काम करते हैं सर्किट पे, और ये बनाएंगे पॉजिटिव और निगेटिव। तो दोस्तों इसी के इक्वल हमने ले लिए हैं। ये देखिए चार सौ चौहत्तर जे, चार सौ, चार सौ चौहत्तर जे और चार सौ वोल्ट का ये पीएफ कैपेसिटर लिया है। ये देखिए दोस्तों, आप इसका नंबर देख सकते हैं, चार सौ चौहत्तर जे, चार सौ वोल्ट हो गया ये आपका दोस्तों। और ये one mega range quarter watt का ये रजिस्टेंस है। ये देखिए इसका कलर आपको पढ़ना आता होगा, तो देखिए ब्राउन, ब्लैक, ग्रीन और लास्ट में जो फोर्थ कलर है वो गोल्डन का है। तो आपने देख लिया दोस्तों। अब दोस्तों ये सौ ओम वन वाट का रजिस्टेंस है। ये देखिए इसका फर्स्ट कलर इधर से काउंट करेंगे, ब्राउन, ब्लैक, ब्राउन, तो ये सौ ओम का रजिस्टेंस वन वाट का है। और ये डायोड ले लिए हमने दोस्तों, ये डायोड का नंबर है चार हज़ार सात। और ये इसका जो सफ़ेद सिरा देख रहे हैं दोस्तों, ये वाला सफ़ेद सिरा जो आप देख रहे हैं ये पॉजिटिव का है और ये वाला निगेटिव का है। तो आइए शुरू करते हैं सर्किट को बनाना बहुत ही आसान तरीके से। तो दोस्तों हम लोग जैसे मैंने बताया था कि एक डायोड में पॉजिटिव सिरा है एक, तो bridge rectifier बनाने का तरीका अगर डायग्राम में बनाना है आपको तो आप दो सिरे ऐसे कर दीजिए एक पैरेलल पे और दो सिरे ऐसे पैरेलल पे कर दीजिएगा, आपस में इनको जोड़ दीजिएगा। अभी मैं आपको बना के भी दिखाऊंगा। तो ये देखिए सफ़ेद पट्टी जो मोटी है, मैंने इसको सफ़ेद पट्टी कर दिया है। तो दोस्तों ये आप देख रहे होंगे, ये नेगेटिव और ये नेगेटिव, ये बन गया आपका नेगेटिव, और ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव और ये पॉजिटिव आपका बन गया पॉजिटिव, ठीक है, जो आपकी झालर पे जुड़ेगा। और ये जो जो सिरा है आप देख रहे हैं, ये आपका एसी का है। तो अभी इसको हमने ऐसे रख दिया है। अब इसको क्या करेंगे, जो हमने पीएफ लिया था उसको हम कैसे यूज करेंगे। तो जो पीएफ है दोस्तों, आप ये देख रहे हैं, इसकी दो टांगें, ये चार सौ चौहत्तर जे चार सौ वोल्ट का है। अब एक ये जो वन मेगा रेंज है दोस्तों, ये वन मेगा रेंज कुछ ऐसे ही इस पे लगा देंगे जैसे ये आप देख रहे हैं चित्र पे। तो ये वन मेगा ओम का रजिस्टेंस लगा है इस टाइप से, वन मेगा ओम, ये क्वार्टर वाट का है, ठीक, ये आप दिख रहा होगा। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, इसका एक सिरा यहाँ पे लगा देंगे इस वाले पे, यानी कि डायोड का जो एक पॉजिटिव और नेगेटिव था वहाँ पे जो सिरा बचा था उसमें एक लगा देंगे। और एक जो सौ ओम का रेजिस्टेंस था उसको दोस्तों इस वाले पॉइंट पे टच कर देंगे, ठीक है, इस वाले पॉइंट पे नहीं टच करेंगे, इस वाले पॉइंट पे टच करेंगे। तो ये दोस्तों चला जाएगा आपका 220 वोल्ट एसी सप्लाई पे। तो समझ में आ गया होगा दोस्तों, क्योंकि ये रजिस्टेंस का जो सिरा है उसको सिरे को उठा के bridge rectifier के एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव पे लगाना है, और जो इस चार सौ चौहत्तर जे और वन मेगा ओम रेजिस्टेंस के पॉइंट टच हैं, देखिए इस तरह सर्किट डायग्राम के अनुसार उसको एक दूसरे साइड पे पॉजिटिव और नेगेटिव जो पॉइंट है डायोड के उस पर लगाना है। और इन डायोडों का नंबर है इन चार हज़ार सेवन, ठीक। इसके बाद हमारी सारी झालर लगेगी, ठीक है। और यहाँ पर जितना वोल्टेज निकलेगा, अगर यहाँ 220 वोल्ट एसी दे रहे हैं तो यहाँ 220 वोल्ट आपका डीसी निकलेगा, या हो सकता है 4-5 वोल्ट कम आए। उसके बाद ये हमारी यहाँ तक ये सर्किट कंप्लीट हो जाती है दोस्तों। तो आइए इसको अब बनाते हैं। तो इसको कैसे बनाना है आपको, जैसे मैंने अभी अब दिखाया था, आप ऐसे ही आप इसको बना सकते हैं। तो देखिए इसके दो सिरे हमने सफ़ेद सफ़ेद ले लिए इस टाइप से। देखिए दोस्तों, देखिए आप देख रहे हैं ये इस टाइप से ये दोनों सफ़ेद आपस में हम लोग ऐसे पकड़ के ऐड देंगे तो ये दोस्तों पॉजिटिव बनाएगा।
फिर इन दो डायोडों को हमने कोई मतलब नहीं है, इनको ऐसे हमने रख दिया। इस टाइप से देखिए, पॉजिटिव हमारा कहाँ बन रहा था, तो ये देखिए पॉजिटिव है। ये देखिए दोस्तों दोनों जुड़े हुए हैं पॉजिटिव। तो अब हम लोग इनको ऐसे ही हमने नीचे रख दिया है। अब दो डायोड लेंगे, उनके जो ब्लैक साइड हैं, ये देखिए ब्लैक साइड, ये ये दोनों ब्लैक साइड को हम आपस में ऐसे ही टच कर देंगे। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, जो दोनों सिरे हैं ऐसे बचे हुए हैं उनसे कोई मतलब नहीं, हम चाहे इसमें लगाएं चाहे ऐसे लगाएं, वो सब आपस में अपने आप कॉम्बिनेशन बना लेंगे। तो हम लोग बिना देखे इसको ऐसे लगा देते हैं। तो ऐसे लगाने के बाद हम लोग इसको टाइट कर देंगे। तो दोस्तों ये हमारा सर्किट बनके तैयार हुआ है और ये बहुत बढ़िया सर्किट तैयार होगा, क्योंकि इस पर जो सौ ओम का रजिस्टेंस है, अगर कभी वोल्टेज ज़्यादा कम आ गया तो ये ख़राब होकर आपकी सर्किट को बचाने की कोशिश करेगा। तो दोस्तों ये देखिए आप बन गया है और ये दोनों एसी सप्लाई के बने हैं। ये जो मेरे हाथ पे इस समय आप पकड़े हुए हूँ मैं, ये दोनों एसी सप्लाई के बने हुए हैं। और ये दोनों, ये वाला जो सिरा देख रहे हैं आप, ये नेगेटिव का है और ये वाला पॉजिटिव का सिरा है। तो इसी तरह से हम इसको सेम देखिए, बिल्कुल आप देख रहे हैं ना, ऐसे ही हमने इसको सेम इसी पोजीशन पे लगा के रख दिया है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब आते हैं पीएफ कैपेसिटर की तरफ। तो दोस्तों ये आपको पीएफ कैपेसिटर लिया और वन मेगा ओम का रजिस्टेंस इसमें ऐसे हमने लगा दिया हुआ है। देखिए ऐसे लगा दिया हुआ है, ठीक, ये लग गया हमारा। अब इसको हमें क्या करना है, एक जो एसी का पॉइंट है इस पे देखिए, इस पे हमने ऐसे इसको टच कर देना है। इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे कि अगर आपके पास सोल्डिंग आयरन है तो जहाँ जहाँ हमने सोल्डिंग करी है यहाँ यहाँ इनको टच सोल्ड कर देंगे। और एक ये सौ ओम का रजिस्टेंस, ये दोस्तों जो अभी मैंने आपको दिखाया था सौ ओम का रजिस्टेंस, ये दूसरे वाले पॉइंट पे जोड़ देंगे। जहाँ देखिए, जहाँ ये देखिए आप देख रहे हैं ना, ऊपर वाले में तो हमने पीएफ वाला जोड़ दिया है और नीचे वाले पे ये सौ ओम का रजिस्टेंस जोड़ देंगे। कुछ इस टाइप से ऐसे हम लोग जोड़ देंगे। तो दोस्तों ये हमारा सर्किट जो आप देख रहे हैं ये एक बनकर तैयार हो चुका है इस तरह से। ये वाले जो सिरे हैं ये आपकी एसी सप्लाई पे चले जाएंगे। जो मेरे आप साइड पे देख रहे हैं ये वाला हाथ देखिए जिसमें मैं ऐसे कर रहा हूँ, इस हाथ के सिरे आपके पॉजिटिव पे चले, सॉरी एसी सप्लाई पे चले जाएंगे। इस हाथ के सिरे एसी सप्लाई पे चले जाएंगे। और ये जो अब मैं पकड़े हूँ तो ये देखिए इसका जो ये वाला सफ़ेद पॉइंट के सिरा है, ये आपके झालर का पॉजिटिव पॉइंट है और ये आपका जो निगेटिव सिरा है यानी कि ब्लैक, ये निगेटिव सिरा, ये आपके झालर का निगेटिव पॉइंट है, जो अभी मैं एक पहले वीडियो डाल चुका उसमें कैसे सर झालर को जोड़ना बनाया गया। तो दोस्तों ये जो सर्किट कंप्लीट हो चुकी है, इसके जो ये खुले वायर हैं वहाँ पर हम ये स्लिप चढ़ा देंगे। इसको दोस्तों स्लिप बोलते हैं। और जब सोल्डिंग आप कर लेंगे तो उसमें ऐसे करके इस पर आप स्लिप चढ़ा सकते हैं, चढ़ा देंगे, जिससे क्या होगा कि ऐसे करके स्लिप चढ़ा देंगे तो ये जो ये वायर हैं ये आपस में टच नहीं होंगे और हमारा शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। तो आप इसको ऐसा करिए, जब आप सर्किट कंप्लीट कर ले तो ये स्लिप चढ़ा दीजिए। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। आप इसको इस सर्किट में भी बना देंगे। तो अभी ये वीडियो लंबा था आपको समझाने के लिए, अभी मैं एक दूसरा वीडियो दूंगा एक दो दिन में, जिसमें बहुत जल्दी से इसको दो मिनट के अंदर इसमें बनाना सिखाया गया है और उस वीडियो में मैं इसका वोल्टेज भी चेक करके दिखाऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और वीडियो पसंद आई हो तो इसको सब्सक्राइब करें चैनल को, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद जय भारत।